Welcome my dear students and parents, consulting MBBS में मैं भविष्य अग्रवाल आज आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में लिए चलूंगा आपको पटियाला, जी हां पटियाला पंजाब। बात करेंगे Government Medical College Patiala Punjab की। ये पंजाब का एक बड़ा रेप्यूटेड मेडिकल कॉलेज है, 1953 में स्टैब्लिश हुआ था। अगर एम्स भटिंडा को हटा दें तो ये पंजाब में टॉप वन मेडिकल कॉलेज है। एम्स भटिंडा अपेक्षाकृत नया है, 2019 में एस्टैब्लिश हुआ था, जबकि ये जैसा मैंने आपको बताया 1953 में एस्टैब्लिश हुआ था। इसमें 1100 बेड्स का हॉस्पिटल है, राजेंद्र हॉस्पिटल से और टीबी हॉस्पिटल से ये कनेक्टेड है ये मेडिकल कॉलेज। बात करूंगा इसकी 250 एमबीबीएस सीट्स हैं इस कॉलेज में, साथ ही 144 आपकी पीजी की भी सीट्स हैं इस कॉलेज के अंदर। ये कॉलेज के अंदर अदर फैसिलिटीज भी हैं, बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर है, सारे लेटेस्ट इक्विपमेंट्स भी अवेलेबल हैं। इस कॉलेज की अगर हम बात करें तो ये पंजाब का टॉप वन मेडिकल कॉलेज है, Government Medical College. अगर हम पंजाब का पूरा सिनेरियो देखें तो पंजाब के अंदर लगभग 11 मेडिकल कॉलेजेस हैं। ये 11 मेडिकल कॉलेजेस में 5 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं और 6 प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं। अगर एमबीबीएस एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो पंजाब एक क्लोज्ड स्टेट है, यानी यहां पर केवल पंजाब डोमिसाइल के बच्चे ही एडमिशन ले सकते हैं। बात कर रहे हैं हम इस समय 6 प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की जो पंजाब के अंदर हैं, तो उसमें से 2 माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं, एक क्रिश्चियन माइनॉरिटी के लिए है और दूसरा आपका सिख माइनॉरिटी के लिए है। इन प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में गवर्नमेंट सीट्स भी हैं, साथ ही साथ मैनेजमेंट कोटा सीट्स भी हैं। मगर सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहां पर इन दोनों सीट्स की तरफ पे एडमिशन केवल पंजाब डोमिसाइल के स्टूडेंट्स का ही हो सकता है। दूसरी बात, पंजाब की जो कॉलेजेस हैं उसकी जो फीस है मैनेजमेंट कोटा सीट्स की भी, वो अन्य राज्यों की अपेक्षा बहुत कम है। अब आपके साथ एक सीक्रेट शेयर करता हूं। अभी मैंने आपको बताया कि पंजाब एक क्लोज स्टेट है, यहां पर केवल पंजाब के निवासी ही एडमिशन ले सकते हैं एमबीबीएस सीट्स पर। मगर 5 सीट ऐसी हैं जो ऑल इंडिया कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए ऑल इंडिया बेसिस पर मिल सकती है, यानी बाहर के राज्य के स्टूडेंट्स को भी ये 5 सीट मिल सकती हैं। कौन सा है वो कॉलेज? उस कॉलेज का नाम है सीएमसी लुधियाना। इन 5 सीट्स पर सीएमसी लुधियाना के अंदर बाहर के स्टूडेंट्स भी एडमिशन पा सकते हैं। सीएमसी लुधियाना सीएमसी वेल्लोर का दूसरा कैंपस है और ये एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, क्रिश्चियन माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है। यहां की जो फीस है वो सालाना केवल 6,60,000 है। आप समझ सकते हैं इन 5 सीट पर मात्र 6,60,000 पे पंजाब डोमिसाइल न होते हुए भी आप एडमिशन पा सकते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट बात, ये एक सीक्रेट आपके साथ बहुत इंपॉर्टेंटली मुझे शेयर करनी थी। अब बताता हूं आपको, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा वो 15% ऑल इंडिया कोटा की सीट्स जो एमसीसी द्वारा अलॉट होती हैं, साथ ही वो 85% ऑफ द सीट्स जो पंजाब राज्य के डोमिसाइल वालों को ही मिलेंगी और जिसकी counselling Baba Farid university of health sciences Faridkot करती है। तो स्टूडेंट्स, अब सबसे पहले आपको मैं सीट मैट्रिक्स समझाता हूं। आप सीट मैट्रिक्स पर चलिए। सीट मैट्रिक्स क्या है? Government Medical College Patiala की टोटल 250 सीट्स हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया भी था। 250 सीट में से ऑल इंडिया कोटा के तहत 38 सीट्स अलॉट होती है, यानी वो 15% सीट्स जो एमसीसी अलॉट करेगा। बाकी की 85% ऑफ द सीट जो Baba Farid university of medical sciences Faridkot के द्वारा काउंसलिंग की जाएगी, वो टोटल सीट्स हैं 212। अब इन 212 सीट्स का बाइफर्केशन समझिए। वो 212 सीट्स का बाइफर्केशन क्या है? ओपन कैटेगरी की उसमें 86 सीट्स हैं, ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की 20 सीट्स हैं, बैकवर्ड क्लास की 19, एससी की 48 और 26 सीट्स इतनी सारी कैटेगरीज में। अब ये क्या है मैं आपको एक एक करके समझाता हूं। H E N D I, handy means handicapped, sports यानी स्पोर्ट्स कोटा के तहत, बैक ए आर इसका मतलब है backward area, B R A R इसका मतलब है बॉर्डर एरिया। आप ध्यान दीजिएगा, मैंने यहां पर एब्रीविएशंस लिखे हुए हैं, पर मैं आपको फुल फॉर्म भी समझाता जा रहा हूं। T A means terrorist area, terrorist affected area, okay. R A means Punjab right affected, D E F defence, P P means Punjab police personnel, F F means freedom fighters. यानी इन सब कैटेगरीज को इन्होंने out of the 212 26 seats allot कर रखी हैं। Hope my point is clear. NRI आप सभी जानते हैं, उसमें 13 सीट्स हैं। सो इन सब का टोटल 212 सीट्स, 38 प्लस 212, 250 सीट्स। ये है सीट मैट्रिक्स का बाइफर्केशन। अब आपको समझाता हूं ऑल इंडिया कोटा की जो 38 सीट्स थी उसकी कट ऑफ 2023 की। सबसे पहले बात करूंगा ओपन कैटेगरी की। क्लोजिंग रैंक थी 3752 और मार्क्स पर क्लोजिंग रैंक थे 665। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करूंगा तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की क्लोजिंग रैंक थी 7500 और मार्क्स पर closing rank was 648। OBC category the closing rank was 7409 and marks पर closing rank was 649। In SC category, the closing rank was 50,009 and marks as per closing rank was 68. In ST category, the closing rank was 86,431 and marks as per closing rank was 524. State quota की सीट्स की मैं आपको समझाता हूं और बताता हूं कि वो 212 सीट्स जिसका बाइफर्केशन मैंने आपको दिखाया था उसका क्लोजिंग रैंक और मार्क्स एज पर क्लोजिंग रैंक क्या रहे थे 2023 की कट ऑफ। ओपन कैटेगरी में closing rank was 9089, marks as per closing rank was 643. In EWS category, the closing rank was 26,937 and marks as per closing rank was 604. In backward class category, the closing rank was 29,890 and the marks as per closing rank was 598. In SC category, the closing rank was 1,23,283 and marks as per closing rank was 486. In NRI category, the closing rank was 3,44,564 and marks as per closing rank was 335. अब आपको जानकारी मिलनी ही चाहिए कि फीस क्या थी। मैं आप फीस भी आपके साथ डिस्कस करता हूं। अब हम फीस स्ट्रक्चर को समझते हैं कि अलग-अलग कैटेगरीज की जो हमारी फीस है, यानी एनआरआई कैटेगरी की और जनरल कैटेगरी की, वो क्या है। सबसे पहले जनरल कैटेगरी की बात करें तो फर्स्ट ईयर फीस है 1,74,000। अगर second year, third year, fourth year को जोड़ ले तो total fee for four and half years होगी nine lakhs five thousand. Very reasonable fees. और एनआरआई कैटेगरी की अगर हम बात करें तो फुल कोर्स की, यानी साढ़े चार साल के फुल कोर्स की फीस है 1,10,000 यूएसडी। अब मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात और बताना चाहता हूं, पर उससे पहले मैं आपको बता दूं हमारी पेड सर्विसेज, हमारी पेड गाइडेंस, हमारी पेड काउंसलिंग भी अवेलेबल है and that too with a very nominal fees of 9,999। आपके दिमाग में प्रश्न आएगा कि इस पेड काउंसलिंग में हमें मिलेगा क्या, तो उस पेड काउंसलिंग में आपके साथ हम पूरी एनालिसिस शेयर करेंगे, हम पूरी एनालिटिक्स आपके साथ शेयर करेंगे on the basis of your locational preference, on the basis of your NEET score and on the basis of आपका जो बजट है उसके बेसिस पर आपका एक बेस्ट मेडिकल कॉलेज हम आपके साथ चाहेंगे कि आपको वो एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन के साथ आप एक बेस्ट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लें। So if you are interested you can join our Telegram channel, please subscribe to our YouTube channel and you can also call us on our given support numbers. जो महत्वपूर्ण बात मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा था वो ये है कि पंजाब के अंदर डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड या सर्विस बॉन्ड की अनिवार्यता नहीं है, यानी आपको कंपल्सरली कोई डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड या सर्विस बॉन्ड नहीं भरना है। अगर आपको नहीं भरना है तो पंजाब के अंदर वो स्थिति नहीं है, इसलिए आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से स्टेट्स ऐसे होते हैं जहां पर डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड और सर्विस बॉन्ड भरना कंपलसरी होता है। So thank you students and take care, stay focused, keep working hard.